आज तक रेटियो सुनता है सारा जहां नौमे दौर की मुलाकात पर साथ ही बताएंगे कि 26 जनवरी को जो ट्रेक्टर मार्च निकलने वाला है किसानों का उसे लेकर किसानों में ही क्या मतभेद हैं फिर यूपी की सियासत पर नजर जहां मायवती ने कहकर हलचल मचाई है कि वो अकेले ही चुनावी मैदान में उतरेंगी और लंडन से आई हैक रिपोर्ट कह रही है कि बैंगलूरू दुनिया का सबसे तेजी से बढ़ता टेक हब बन गया है और फिर बात करेंगे भारत आस्ट्रेलिया के बीच वी चौथे टेस्ट के पहले दिन की लेकिन सबसे पहले सुनते हैं खुश्बू से हेडलाइन्स किसानों और सरकार के बीच आज 9 रौंड की बैठक हुई आज की बैठक भी बे नतीजा रही अब सरकार और किसानों की अगली बैठक 19 जनवरी को दोपहर 12 वजे होगी मायवती ने कहा है कि उत्तर प्रदेश और उत्राखंड के आगामे विधान सभा चुनावों के लिए बसपा किसी भी राजनितिक दल के साथ कोई गट बंधन नहीं करेगी पाटी अपने दम पर सभी विधान सभा शेत्रों में चुनाव लड़ेगी सिना दिवस के मौके पर आर्मी चीफ MM नर्वने ने कहा है कि पिछले साल देश ने चीन सीमा पर एक मुश्किल का सामना किया जिसका कड़ा जवाब दिया गया गलवान घाटी की घटना में जो जवान शहीद हुए उनका बलिदान व्यर्थ नहीं जाएगा अयोध्या में बन रहे राममंदिर के लिए निधी समर्पन अभियान की शिरुवात आज से हो गई है राश्रपती रामनात कोविंद ने सबसे पहले 5,100,00 रुपे का समर्पन निधी दिया है महराश्र के शिवाजी राव भोसले को अपरेटिव बैंक घुटाले को लेकर ED की टीम ने सौच अभियान किया पूने में NCP, MLC, अनिल भोसले सहित कई लोगों के ठिकानों पर तलाशी की गई PMC बैंक घुटाला मामले में संजेराउत की पत्नी वर्षा पर बैंक से कुछ लोन लेने का आरोप था लेकिन अब दावा किया गया है कि जो 55 लाक उन्होंने लिये थे वो अब वापस लोटा दिये है विश्व भर में तेजी से टेकनोलोजी का विस्तार करने वाले शेहरों की एक लिस्ट में बंगलोरू दुनिया का सबसे तेजी से बढ़ता टेक हब घोशित किया गया है साथ ही इसमें छटवे स्थान पर मुंबई को भी शामिल किया गया है इंडोनेशिया में भुकंब के तेज जटके महसूस किये गए जिनकी तीवरता 6.2 रही अब तक कम से कम 34 लोगों के मरने की खबर है वहीं सैकडो लोग घायल हुए है अमेरिका के ट्रम प्रशासन ने सक्त कदम उठाते हुए चीनी स्मार्टफोन कंपनी शाउमी और सरकारी तेल कंपनी चाइना नाशनल ओफशोर ओइल कॉर्प को ब्लाक लिस्ट कर दिया है भारत और आस्ट्रेलिया के बीच खेले जा रहे चौथे टेस्ट के पहले दिन आस्ट्रेलिया ने पांच विकेट गवा कर 274 रन बना लिया है कैमरन ग्रिन 28 रन और टिमपेन 38 रन बना कर क्रीस पर मौजूद है केंद्र सरकार और किसान संगठनों के बीच एक बार फिर आज बातचीत का दौर चला इससे पहले इंटरनेशनल मौनेटरी फंड ने नए क्रिशी कानूनों की तारीफ की कहा कि ये कानून क्रिशी क्षित्र में बेहत जरूरी था सुधार हैं ये और ये भी कहा कि इस कानून का असर जिन लोगों पर पड़ेगा उन्हें सामाजिक सुरक्षा देने के भी जरूरत है तो आज की सरकार किसान वारता में क्या हुआ बता रहे हैं आज तक रेडियो रिपोर्टर आनंद पटेल बेखे आज नौए दौर की बातचीत थी किसानों और सरकार के बीच में और ये बैठक भी बेनतीजा रही अगली बैठक 19 तारीक को टै हुई है लेकिन एहम जो है इसमें वारतालाब जरूर हुई किसानों और सरकार के बीच में जो किसान थे उन्होंने किसान लेदाओं ने कहा कि पंजाब में हरियाना में जो हाल के दिनों में केंडरी एजिंसियों ने रेट की है आर्टियों के खिलाफ और जो लोग किसान संगत्नों की मदद कर रहे हैं इस आंदोलन में ये बहुत दुरभागे पून है ये रुकना चाहिए दूसरी बात किसानों ने ये कही कि इस तरीके से बार बार वारता विपल हो रही है इससे ऐसा लग रहा है कि ये मामला लटकाया जा रहा है लेकिन सरकार ने कहा कि उसकी नियत बहुत साफ है और वो चाहते हैं कि बात्चीट से मसले का हल निकले देखे दूसरी चीज़ जो एहम बारता के अलावा होई है वो ये की एक तरफ तो किसान संगतनों ने ये कह दिया कि वो सुप्रीम कोर्ट की जो अपॉइंटेट कमिटी है उससे कोई बात्चीट नहीं करेंगे उससे किसान संगतनों ने अपने आपको पिल्कुल अलग कर लिया लेकिन इसके पावजूद केंद्र और किसान संगटनों के जो नेता हैं उनके बीच जो वारता हो रही है उसमें कोई गतिरोध नहीं आया है तो ये एक positive development है किसान नेताओं का कहना है कि चुकि ये law ये कानून संसर्थ ने पारित किया है लेहाज़ा वो संसर्थ के जरिये ही इस कानून की वापसी चाहते हैं हलाकि ये देखना होगा कि सरकार कितनी उनकी बात मानती है लेकिन आज की वारता में भी कुछ खास निकला नहीं परकार ने जो तू कह दिया है पहले ही किसानों को की कानून जो है वो वापस नहीं होंगे और कुछ रदो बदल बदलाव ज है कानून में उसको भी सरकार वापस ले उसकर भी सरकार की तरफ से कोई बहुत बुकता जवाब या आस्वाशन नहीं दिया गया आज आनम जी 19 जनवरी को हुनी है बातचीत किसानों की क्या स्ट्रेटजी रहने वाली है देखिए जो सबसे एहम प्रोग्राम आ रहा है किसान तंकटों ने जो अनौन्स किया था एक तो लोहरी के बाद उन्होंने नेता जी शुबाश चंट्रबोस की जो बर्ती है उस तिन परेड निकालने की बात कही है पहले ये बाते आ रही थी किसान जो है अपने ट्रेक्टर परेड राजपत पर करेंगे इसको लेकर के जो इंटेलिजन्स एजिंसी हैं खुफिया तंत्र है वो भी काफी सक्रीव हुआ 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 है और कहीं टक्राव की स्टिती ना बन जा कहीं किसान सच में अपने जो ट्रेक्टर हैं वो राजपत पर ना ले आए इसको लेकर के अजिंसियां पूरी तरहिके से मुस्तैद हैं सरकार भी इस पर पूरी निगरानी हुई है लेकिन आज डो टीम अलग अलग बयान जरूर सामने आए जब महिंद सिंग टिकेट जो भ पिर क्या रुखोगा किसान नेताओं का संगटनों का जोन नेकलत की वो त्टिली पे नहीं निका लेको लेकिन दूसी तरफ और थी कुछ नेताओं के बयाना है जिसमें उने कहा कि अभी ये रूप रेखा तै होनी है कि परेड का स्वरूप क्या होगा कहा निकलेगी क्या उसका रूप होगा तो एक तरह से ये कहले जाए कि किसान संगठन सरकार से सीजे सीजे तकराव के मूड में नहीं है और ये जो बाते आ अकवाई कर रहे हैं जो नेता इस पूरे आजिटेशन की इस आंदोलन की उनकी स्विक्रिति इस चीजे को नहीं है बिलकुल भी तो ये बहुत एक पॉसिटिव डिवेलप्मेंट है कि किसान जो नेता हैं वो सरकार से किसी तरह का तकराव नहीं चाहते हैं और चाहते हैं कि बातचीत के जरिए केंडर सरकार के जरिए ही ये कानूर वापस हो यानि बातचीत से अब तक हल नहीं निकला है वही सुप्रीम कोट ने जो कमेटी बनाई थी उसमें भुपेंदर सिंग मान थे उन्होंने खुद को अलग कर लिया इस कमेटी से तो आज तक ने उनसे खास ब तो उन्होंने कहा आज दो तो मैं मुस्करा रहा था कि जब मैं है ही नहीं कमेटी में तो वाइट कैसे दूँ तो आएश्था आश्था होते होते मैंने वो सारा बंद कर दिया क्योंकर मीडिया को मैं अमबरस नहीं करना चाहता था उसके बाद कल माई डिए कल बारां जब अफिशिल कम्मुनिकेशन आई है उसके बाद मैं समीटा था जब अब मैं हो गया हूं तो मैं समीटा था कि अब चीफ देस्टिस आफ इंडिया ने अगर मेरे में इतना फेथ और कर्विडेंस व्यक्त किया है तो मैं उनसे बात पहले करूं तो आई स्पोक टुएं सी तो बाराओं बजे ये करके पौने दो बजे मैंने आपको प्रेस्टिस दे दिया था जिर्फ गंटा सवा घंटा एक गंटे में ये मैंने कर लिया सो ये जो इतने दिन क्यों नहीं किया वो वो गड़ा वगड़ा तो ये बात चीत जारी है लेकिन किसान संगठन आंदुलन में तेजी लाने की कोशिश में जुटे हैं एक ट्रेक्टर मार्च होना है 26 जनवरी को लेकिन उसकी प्लैनिंग को लेकर ये संगठन आपस में एक दूसरे से सहमत नहीं है मतभेद क्या है ये पूछा मैंने हमारे आज त आखिर कर अगर जो वहाँ पर पहले से सेना की परेड होती है और बाकी जाकिया दिखाई जाती है क्या उनसे वो दूरी बना कर रखेंगे या फिर कोई अन्य रूट चुनेंगे इस पर साफ तौर पर सरकार तो चाहेगी कि दिल्ली की सीमा में इस तरीके का विरोध प्रद दर्शन ना हो और इसलिए सरकार निश्चित तोर पर ऐसी किसी भी ट्रैक्टर रैली को अनुमती नहीं देगी लेकिन अब जाकर के जो किसान संगटनों के नेता हैं उनमें से कुछ ऐसा कह रहे हैं कि हम दिल्ली में ट्रैक्टर मार्च करेंगे क्योंकि एक तरफ किसान और दो धेता हैं, उनका ये कहना है कि अगर सरकार नहीं चाहती है, राश्ट्रियपर्व है, राश्ट्रियपर्व की एक अपनी मर्यादा है और उसी मर्यादा में रहते हुए हमें विरोध प्रदर्शन करना चाहिए, तो ट्रैक्टर रैली को ले करके ये दो बाते आ रही है और इसी को ले करके विवाद है क्या दिल्ली में ट्रेक्टर रैली जाएगी नहीं जाएगी और अगर जाएगी तो क्या जो सामाने तौर पर परेड होती है सेना की परेड उसमें खलल पड़ेगा, व्यवधान डलेगा, साथी साथ जो विदेशी मीडिया है उसके वह भी कब पर भी बट्टा लग सकता है, इन तमाम चीजियों को ले करके किसान यूनियन बटे हुए है हेलो डॉक्टर हेलो डॉक्टर, आज तक रेडियो की एक खास सिरीज है, जिसमें हम आपकी सेहत से जुड़े टॉपिक्स पर काम की जानकारी आप तक पहुँचाते हैं स्पेशलिस्ट डॉक्टरों से बात करके, यानि अलग-अलग बीमारियों पर मशूर डॉक्टरों का ज्यान, उनकी सलाह, घर बैठे आप तक पहुचती है, हर मंगलवार सुबह, आज तक रेडियों पर और अब बात उत्तर प्रदेश की, वहां की राजनीती की, और उसमें भी BSP सुप्रीमों मायवती की आज 65 वाद जनम दिन हमका, इस मौके पर मेरे संगर्शमय जीवन और BSP मूवमेंट का सफर नामा भाग सोलह, इस नाम की एक किताब जारी की गई, एक एहम एलान भी हुआ, यूपी की पूरू सीम ने कहा है कि यूपी में और उत्राखंड में, जो चुनाव होने हैं, उन् किस एहलान का कोई फर्क पड़ेगा? यानि कुछ गड़बंधन कर सकती हैं, हाला कि उत्तरप्रदेश को लेकर उनका हमेशा से ही एकला चलो का इतिहास भी रहा है, और BJP के साथ छोड़ दें, या फिर पिछली बार समाजवादी पार्टी के साथ की बात छोड़ दें, तो मायवत्ती अकेले लड़ती रही हैं, लेकिन जिस तरीके से समाजवादी पार्टी का गड़बंधन टूटा था, उमीद ये की जा रही थी कि मायवत्ती अकेले लड़ेंगी और आज उन्होंने उसका एलान भी कर दिया, उन्होंने कहा कि जिस तरीके से 2007 में चुनाओ के बाद उनकी वापसी हुई थी, 2007 के चु का कोई गड़बंधन नहीं होगा, लेकिन अभी भी बहुत वक्त बशा है, देखना होगा कि आने वाले वक्त ने, ये पुरा का पुरा जोनका स्टैंड है, वो क्या यही रहता है या कुछ बदलता भी है। छोड़कर समाजवादी पार्टी में शामिर हुए हैं, खाला कि पिछला जो चुनाओ हुआ था पार्लेमेंट का जिसमें दोनों, बीजेपी और बीएसपी और समाजवादी पार्टी साथ लड़े थे, इन दोनों में बीएसपी ने अच्छा परफॉर्मेंस किया था, और जो जब गड़बंधन हुई थी तो लोगों को उमीद थी कि ये गड़बंधन आगे चलेगा, लेकिन मायावती ने इस गड़बंधन को खत्म किया, तोड़ दिया, अब जब कि बीएसपी कमजोर होती जा रही है, लेकिन बीएसपी कते ही नहीं मानती, मायावती कते ही नह वो सपा के साथ नहीं जाएंगी, उन्होंने एलान कर दिया है, उनके साथ गड़बंधन तोड़ा है, वो कॉंग्रेस के साथ बिलकुल नहीं जाएंगी, क्योंकि कॉंग्रेस के साथ का गड़बंधन उन्हें उत्तर प्रदेश में उनको लगता है कि उनके वोट बैंक में ही फ्रेनमारी हो जाएगी, बीजेपी के साथ वो जा नहीं सकती छोटे दल कई बचे थे और जिसकी चर्चा यही चल रही थी कि वो इन छोटे दलों के साथ शायद जाएं लेकिन इतिहास यह है कि मायवती हमेशा से अकेली राजनीती करने में यकीन रखती है और शायद उन्होंने यही संदेश भी दिया है लेकिन कमजोर होती मायवती के लिए निश्चित तोर पर आज का जो उनका बयान आया है वो अपने कारिकरताओं के लिए है कि हम अकेले चलेंगे, अकेले लड़ेंगे और जीत करके दिखाएंगे तो अभी वक्त बचा है अभी देखना होगा कि क्या आने वाले आखरी महीनों में वो किसी गड़बंधन को करती है या नहीं या किसी दल को अपने साथ लेती है या नहीं लेकिन जो पॉलिटिकल घटनक्रम है वो साफ दरशाता है कि मायावत्ती बिलकुल अकेले जाएंगी भले ही वो कमजोर क्यों न हो लंदन की एक एजनसी है dealroom.com उसने रिपोर्ट जारी की है उसके मताबिक 2016 के बाद से बैंगलूरू दुनिया के सबसे टेजी से बढ़ते टेकनोलोजी सेंटर यानि कहिए कि टेक हब के रूप में उभरा है बैंगलूरू के बाद इस लिस्ट में है लंदन, म्योनिख, बर्लिन, पेरिस भारत की आर्थिक राजधानी मुंबही भी इस लिस्ट में है लेकिन छटे नंबर पर है तो हमने बात की इंडिया टुड़े की एसोसियेट एडिटर शुभम शंगधर से और पूछा ये किन वजहों से बैंगलूरू नंबर वन पोजिशन पर आया है जी लंदन की एक एजिंसी लंदन एंड पार्टनर्स ने ये डेटा एनिलाइस किया है जिसमें ये पाया गया है कि बैंगलूरू पुरी दुनिया का सबसे ज़्यादा वीसी इंवेस्मेंट आकरशित करने वाला शेहर बन गया है ये डेटा जो एनिलाइस किया गया है 2016 से 2020 के दौरान जो वेंचर कैपिलिस्ट का इंवेस्मेंट आया है उसके आधार पर तयार किया गया है उसी आधार पर ये तै किया गया है कि कौन सा सिटी किस स्थान पर है सबसे उपर जो नाम है वो निश्यत तोर पर बैंगलूर का है इसके बाद यूरोप के चार शेहर लगातार है उसमें लंदन है, म्यूनिक है बर्लिन है पैरेस है और इसके बाद फिर छटे नंबर पर जो है वो भारत का ही एक और शहर जिसे हम economic capital कहते हैं इंडिया की मुंबई वो आता है तो इस तरह अगर आप देखें तो टॉप छह शहरों में नंबर वन पर और नंबर छटे इस्थान पर दोन इस्थान पर बैंगलोरू और मुंबई है यह एक बड़ी interesting बात है यह हमें समझना होगा कि इंडिया दरसल बहुत सारी IT companies की outsourcing का hub है और बैंगलोरू जो लंबे समय से IT का hub रहा है उसके पास लगातार investment का आना नए-ने start-ups यहां से जनम लेते हैं नए start-ups के वज़े से नए ideas के वज़े से बहुत सारा VC investment इस शहर पर आता है इस शहर में इवन नॉइडा है मुंबई है पूने है और भी कई शहर ऐसे हैं जहां पर अच्छे start-ups IT के कुछ centers बड़ी companies के offices हैं लेकिन बैंगलोर की जो पहचान है वो दरसल एक start-up शहर के रूप में है बहुत सारे start-ups ऐसे हैं जो बैंगलोर से ही बड़े बड़ी companies हमने उनको बनते देखा है और अभी भी नैने ideas नैने चीज़ें वहां से हम आती देखते हैं और इसी वजह से अभी भी हम बहाँ पर बहुत सारे नैने ideas नईनी चीज़ें वहां आते देखते हैं और यही वजह है कि बैंगलोर को इस लिस्ट में शीष पर इस्थ बाइदा भी मिलता है जब कोई शहर जब कोई खास जगह अगर किसी हव के तोर पर बड़ी होती है बनती है पूरा ecosystem वह अपने साथ लेकर चलती है तो निशे तोर पर वहां के जो real estate prices होते हैं वो बढ़ते हैं हमने अभी recent जो report आई है अगर मैं night frank की report को code करूं तो एक recent report आ देखते हैं जो यह southern state है चाहे वो हैदराबाद हो चाहे वो बैंगलोर हो इन states में जो offices की demand थी उसमें कोई बहुत बड़ा बहुत बड़ी कमी नहीं आई है overall पूरे भारत की बात करें तो निशे तोर पर office absorption जो है वो 44% ही कम हुआ है पिछले साल की 2019 की तोलना में 2020 में लेकि भी नहीं है जबकि उसी के ठीक सामने आप सापेक शगर देखें तो चाहे मुंबई की बात करें दिल्ली एंसियार की बात करें यहां पर offices के rents भी गटे हैं एक और बड़ी important चीज़ यह है कि ऐसा नहीं है कि यह कोई एक दिन का process है एक साल का process है यह ecosystem बनने में एक लंबा स तो शायद हमारे दिमाग में दूसरे शहर आते हैं क्योंकि वहाँ पर उनका ecosystem तयार हुआ है अगर किसी state में इस तरीके का कोई शहर होता है जहां से बहुत अच्छा revenue आता है तो निश्य तोर पर इसका फाइदा ना केवल उस शहर की local economy को बलकि पूरे state को मिलता है बात क्रिकेट की भारत और आस्ट्रेलिया के भी चौथा टेस्ट आज से ब्रिस्बेन में शुरू हो गया टॉस जीत कर पहले बल्लेबाजी करने उतरी थी आस्ट्रेलिया दिन का खेल खत्म होने तक पांच विकेट खो दिये और 274 अन बना लिये भारत के लिए पहली पार क्रिस्पोंडेंट मोहम्मद इकबाल से बहुत ही आसान मोखा था लेकिन वही है ना कि 100 में से 99 मरतबा खुद अजंके रहने उस कैच को पकड़ लेते लेकिन क्यूंकि दिन आज माननस लाभूशेन का था तो उनको दो-दो जीवंदान मिले और उन्होंने शतक पूरा किया लेकिन यहां से बिलकुल सही कहा आपने जल्दी विकेट जटके दूसरा सेसन जो है इस्ट्रेलिया ने अपने नाम किया और तीसरे सेसन में भारत में वापसी की अगर तीसरे सेसन में भारत अच्छी वापसी करता तो बोड पे अभी कुछ और नजार आता एक बाग। पहें हैं वो शायद ना हो पाता क्योंकि उनके ओपर फिर स्टेट फॉर्वर्ड दवाव हो जाता साफ़तोर पर की टॉप अफ दी ओर जो है विकेट उनका गिर गया होता लेकिन क्योंकि वहां पर एक बढ़िया अधार शिला रख दी मारनेस लाबुशन ने इसके बाद जाहर से बात है कि इन से क्रेडिट आप छीन नहीं सकते जिस तरह की बाटिंग ग्रीन और टीम पेन ने किये बहुत अच्छी बाटिंग किये इनों ने और भारत की गेंदवाजी में कहीं जो इन एक्सपिरियंस है रितुराज वो तो साफ़तोर पर जलग की रहा है और ग्रीन और टीम पेन को सुभा आउट करना सबसे बड़ी चुनाथी होगी भारतिया गेंदवाजों के लिए क्योंकि एस्ट्रेलिया यहां से अगर इकबाल दो सेसन खेल लेता है तो समझ लीजिए कि तीसरे टेस्ट जैसी नौबत आजाएगी इंडिया के लिए चौथे टेस्ट मैच में बिल्कुल सही बात आउस्ट्रेलिया को अगर आपने जल्दी आउट नहीं किया तो फिर यह टेस्ट मैच जो है आपकी रीच से आपकी पहुंच से बाहर चला जाएगा तो जैसा कि हम इस टेस्ट सीरीज में अमोमन करते रहें ओवरनाइट स्कोर से जब भी ऐस्ट्रेलिय आगे खेलना शुरू करता है तो हम उनको जल्दी निप्टा देते हैं तो उम्मीद करते हैं फिंगर स्ट्रेलिया कल फर्स पेशन में ही ओल आउट हो जाए और बहुत जादा रन जोड़ना पाए फिर एक बार जो है मौका रहेगा भारती बल्लेबाजों के पास वापसी क क्योंकि अगर स्ट्रेलिया जितना अधिक स्कोर बनाएगा हमारे जो तीन प्रमुख बल्लेबाज हैं पुजारा रहाने और रोहित सर्मा उन पे दबाव लगाता बढ़ता चला जाएगा तो आज के दिन भर में इतना ही हमें कुछ भी लिख कर भेजना चाहते हैं radio at the rate आज तक.com हमारा पता है। आपके मेल्स का इंतजार रहेगा, शो में शामिल भी करेंगे। अभी जाज़त दीजेस पॉडकास्ट के प्रोड्यूसर प्रतीक वागमारे को और साउंड इंजीनियर कप्रिल देव सिंग को। मेरा नाम है नितन ठाकुर, सुनते रहेए आज तक रेडियो।